आज हम बात करेंगे एक ऐसे कैरेक्टर की जो सिर्फ कॉमिक बुक्स तक ही सीमित नहीं है, बल्कि सिनेमा और कल्चर का एक अहम हिस्सा बन चुका है, the joker.
Send me your location, let's focus on communication, 'cause I just need the time and place to come through.
Joker का ओरिजिन, उसका दिमाग काफ़ी कॉम्प्लेक्स है और इस कैरेक्टर को पोर्ट्रे करना एक एक्टर के लिए बहुत चैलेंजिंग टास्क होता है। इसकी साइकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी एक एक्टर को एक्सट्रीम तक ले जाती है। joker सिर्फ एक विलन ही नहीं बल्कि एक सिंबल बन चुका है जो कि एनार्की और अनप्रिडिक्टेबिलिटी को रिप्रेजेंट करता है। चाहे वो कॉमिक्स हो, मूवीज़ हो या गेम्स हो, joker हर जगह अपनी एक छाप छोड़ देता है। आज हम समझेंगे इस कैरेक्टर का एवोल्यूशन, इसका इन्फ्लुएंस और इस कैरेक्टर को पोर्ट्रे करने के लिए एक एक्टर कौन कौन सी हदें पार करता है। joker की स्टोरी एक मिस्ट्री है, शायद यही चीज़ इस कैरेक्टर को काफ़ी इंटरेस्टिंग बनाती है। सबसे ज़्यादा फेमस स्टोरी इस कैरेक्टर की जो ज़्यादातर फैंस को पता है वो एलन मोर के कॉमिक the killing joke में दिखाई गई है। यहाँ joker एक फील्ड कॉमेडियन के रूप में दिखाया गया है जो लाइफ से हार चुका है, तब उसकी पूरी पर्सनैलिटी बदल जाती है। कुछ वर्जन्स में तो joker का असली नाम भी रिवील नहीं किया गया है। वो अपने पास्ट को लेकर भी कभी क्लियर नहीं होता है। joker कहता है, if I am going to have a past, I prefer it to be multiple choice. ये लाइन इस बात को हाईलाइट करती है कि joker का ओरिजिन इतना अनप्रिडिक्टेबल है कि ऑडियंसेस को भी नहीं समझ में आता। joker का दिमाग एक अलग ही वर्ल्ड में ऑपरेट करता है। वो केओस में बिलीव करता है और उसके लिए दुनिया एक जोक है। वो अपने अंदर के दर्द और फ्रस्ट्रेशन को एक वायलेंट तरीके से एक्सप्रेस करता है। joker के दिमाग में batman की एक स्पेशल प्लेस है। वो batman को अपना अल्टीमेट राइवल मानता है, लेकिन ये राइवलरी एक ऑब्सेशन में बदल जाती है। joker ने एक बार कहा भी था, शायद the dark knight में कहा था,
Then why do you want to kill me? <laughs> I don't, I don't want to kill you. What would I do without you? Go back.
Joker को दुनिया के रूल्स से नफरत है और वो चाहता है कि batman भी ब्रेक हो जाए और अपने एथिक्स और बिलीफ्स को भूल जाए। joker के कैरेक्टर को देखकर एक सवाल मन में आता है, क्या कभी उसकी कोई नॉर्मल लाइफ थी या उसका कोई परिवार था? कॉमिक्स और फिल्म्स में joker की पर्सनल लाइफ के बारे में ज़्यादा कुछ रिवील नहीं होता है। The killing joke comic में एक जगह ये दिखाया गया है कि joker की एक प्रेग्नेंट वाइफ होती है जो एक एक्सीडेंट में मर जाती है और उस एक्सीडेंट के बाद joker पूरी तरह बदल जाता है। और ये थ्योरी एक अलग एंगल देता है कि joker शायद एक ट्रेजेडी का रिजल्ट है।
joker का कैरेक्टर काफ़ी batman मूवीज़ में प्रोमिनेंटली दिखाया गया है और हर डायरेक्टर ने उसे अपने तरीके से थोड़ा अलग दिखाने की कोशिश की है। टिम बर्टन के डायरेक्शन में इस movie में jack nicholson ने joker का रोल पोर्ट्रे किया है। सबसे पहले मैं jack nicholson के बारे में कुछ कहना चाहूँगा। He is an incredible actor. एक टाइम ऐसा था कि मैं सिर्फ jack nicholson की ही मूवीज़ देख रहा था, जैसे कि The Shining, As Good as It Get, The Departed, A Few Good Men and many more. Jack Nicholson का ये joker काफ़ी फ्लैशी, क्वर्की और एक मैडमैन की तरह था। इस movie ने joker को मेन स्ट्रीम सिनेमा में पॉपुलर बनाया। jack nicholson की परफॉर्मेंस ने इस कैरेक्टर को और भी आइकॉनिक बना दिया। क्रिस्टोफर नोलन के डायरेक्शन में heath ledger का joker सबसे ज़्यादा मेमोरेबल पोर्ट्रेयल बन गया। लेजर का joker एक एनार्किस्ट और केओटिक फिगर के रूप में दिखाया गया, जिसे दुनिया से कोई डर नहीं था। लेजर के डायलॉग्स जैसे वाई,
Why so serious? If you're good at something, never do it for free.
ये एक आइकॉनिक डायलॉग्स बने। ये joker का सबसे डार्क और इम्पैक्टफुल वर्जन माना जाता है। इस फिल्म में jared leto का joker इंट्रोड्यूस हुआ था,
What do we have here? By erasing my mind.
लेकिन ये joker थोड़ा अलग था। jared leto का joker एक मॉडर्न गैंगस्टर के स्टाइल में था, जो काफ़ी फ्लैशी और एक्सेंट्रिक था। यहाँ पे मैं jared leto के बारे में कुछ कहूँगा। jared leto एक बहुत ही इनक्रेडिबल एक्टर है। One of my favourite movie of his is Dallas Buyers Club, जिसमें उन्होंने सपोर्टिंग रोल किया था और उसके लिए उनको ऑस्कर भी मिला था। लेकिन उनका joker का ये वर्जन काफ़ी इम्पैक्टफुल नहीं रहा। अब बात करते हैं दो हज़ार उन्नीस में आई movie joker की। टेक्निकली एक batman movie नहीं है, लेकिन इसमें joaquin phoenix ने जो joker का रोल किया वो काबिल तारीफ था, जिसके लिए उनको बेस्ट एक्टर का ऑस्कर भी मिला। ये joker काफ़ी ह्यूमनाइज्ड वर्जन था, जिसमें एक आम आदमी का ट्रांसफॉर्मेशन एक विलन में होते हुए दिखाया। फीनिक्स का ये joker का वर्जन काफ़ी रिलेटेबल भी था, जो अपनी मेंटल इलनेस और सोसाइटी के प्रेशर की वजह से बर्बाद हुआ। barry keoghan का joker इस फिल्म में एक छोटे से कैमियो रोल में दिखा और ये हिंट भी देता है कि आगे जो फ्यूचर में मूवीज़ आएंगी उसमें batman और joker की राइवलरी दोबारा से दिखाई जाएगी। सो I think वो देखने लायक होगी। joker का रोल एक इमोशनल और एक साइकोलॉजिकल जर्नी है और इस रोल को प्रिपेयर करना है हर एक्टर के लिए काफ़ी चैलेंजिंग टास्क था। सबसे पहले बात करें heath ledger की, तो उन्होंने इस रोल को प्रिपेयर करने के लिए अपने आप को एक होटल रूम में हफ्तों तक बंद रखा।
But um, I, I got a few tricks up my sleeve.
To prepare, it was reported that Heath locked himself in a London hotel room for a month and experimented with different voices and physical characterizations.
Very, very nasty. He's a psychopath, sociopath, mass murdering clown.
उन्होंने इस कैरेक्टर के लिए एक डायरी मेंटेन की। इस डायरी में रैंडम डिस्टर्बिंग इमेजेस और थॉट्स लिखे गए जो joker के केओटिक माइंड को कैप्चर करते हैं। लेजर ने joker की लाफ, उसकी बॉडी लैंग्वेज एंड उसका अनप्रेडिक्टेबल नेचर काफ़ी डीपली स्टडी किया था, जो फाइनली स्क्रीन पर एक बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस के रूप में हमने देखा भी और जिसके लिए उनको बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का ऑस्कर भी मिला।
joaquin phoenix ने अपनी फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन के साथ इस joker को पोर्ट्रे किया। उन्होंने अपना वेट ड्रास्टिकली कम किया ताकि joker की ब्रोकन पर्सनैलिटी को स्क्रीन पर दिखा सकें।
Must have been a torture that you were having one apple when other people were having proper lunch.
It wasn't one apple. That's, I don't know who said that. I think Todd probably did.
What was it?
Um, it was, uh, there was also lettuce and steamed asparagus with vinegar.
Well, that's a proper <laughs> feast.
joaquin Phoenix का joker एक इमोशनल रोलर कोस्टर था, जो कभी एक विलन लगता था तो कभी एक विक्टिम। और joaquin phoenix ने बहुत अच्छे तरीके से इसको पोर्ट्रे किया है, जिसके लिए उनको बेस्ट एक्टर का ऑस्कर भी मिला। jack nicholson का joker काफ़ी थिएट्रिकल और कॉमिक बुक स्टाइल था, लेकिन उन्होंने भी इस कैरेक्टर को काफ़ी फन और डेंजरस पर्सनैलिटी के साथ पोर्ट्रे किया। ये joker काफ़ी चार्मिंग और साइकोटिक दोनों था, जो उस टाइम के ऑडियंस के लिए काफ़ी रिफ्रेशिंग था, इसलिए लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया। jared leto ने इस joker को प्रिपेयर करने के लिए तो हद ही पार कर दी। उन्होंने अपने को स्टार्स को काफ़ी क्रीपी गिफ्ट्स भेजना शुरू कर दिए, जैसे कि मरा हुआ चूहा, bullets.
Now, how about the gifts you gave everyone?
Yeah.
Rats, bullets, a hog. Where did that come from?
Don't forget the uh, anal beads,
Who did you send anal beads to?
the used condoms.
You did not.
Uh, uh,
Who did you send used condoms to?
oh, everybody. Um, uh, maybe they didn't want to tell you, but no, I mean, I did a lot of things to, to create a dynamic, to create an element of surprise, of spontaneity,
That's surprise.
and, uh, and to really break down any kind of walls that may be there. I mean, the Joker is somebody who doesn't really respect things like personal space or boundaries.
No, it's, you say Jared has gone full Joker. Jared, he went, he went full Joker, you know. And the rule generally is never go full Joker. But he really, he really set the tone. You know, he, he wasn't, he wasn't playing with it. He was dead serious as an actor. He was going in, and he was one hundred percent going into this character.
Did you get one?
Yes, I got so many weird things.
What do you do?
I, I can't even begin to tell you the weird things I got given.
What did you think?
I mean, by that point, I was, I kinda felt like I knew the Joker a bit, so I, it wasn't as alarming. But, uh, yeah, there were many instances where I didn't know what to expect with Jared.
What?
I got a number of gifts from Jared, some of which I don't like to talk about because,
Okay, what he, what he sent you? But he told me he sent people used condoms.
yeah, he sent used condoms and s-, sticky Playboy magazines.
Anal beads, he said.
I mean, it just weren't right. If you're gonna have that kind of party, at least invite the croc. You know what I mean? Don't send me your dirty leftovers. That just...
लेकिन उनका पोर्ट्रेल इतना इम्पैक्टफुल नहीं था जो heath ledger और joaquin phoenix के joker से कम्पीट कर सके।
ये क्वेश्चन का जवाब सब्जेक्टिव है क्योंकि हर एक्टर ने एक यूनिक तरीके से joker को पोर्ट्रे किया है। बट मेरे लिए heath ledger का जो पोर्ट्रेयल था joker का वो सबसे बेस्ट था। मैं ये नहीं कह रहा कि बाकियों ने अच्छा नहीं करा, बाकियों ने भी बहुत अच्छा करा, लेकिन मेरे लिए Heath Ledger's was best. Joker एक ऐसा कैरेक्टर है जो सिर्फ विलन नहीं बल्कि एक कॉम्प्लेक्स सिंबल भी है, जो ये दिखाता है कि दुनिया के दर्द और तकलीफ़ें कैसे एक इंसान को बर्बाद कर देती हैं, एक इंसान को विलन में कन्वर्ट कर देती हैं। चाहे आप heath ledger के केओटिक joker को देखें या फिर joaquin phoenix के इमोशनल joker को देखें, ये कैरेक्टर हमेशा याद रहेगा। सो, joker एक एनिग्मा है, एक लेजेंड है और एक ऐसा कैरेक्टर है जिसे कोई पूरी तरह समझ नहीं सकता। और आप मुझे कमेंट्स में बताना कि आपको किस एक्टर का joker का पोर्ट्रेयल सबसे बेस्ट लगा। और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। I will see you in the next one. Until then, keep watching movies.